प्रेम से कहिए जय जय श्री राधे। आज की इस वीडियो में हम आने वाले कार्तिक मास के विषय में बात करेंगे। कार्तिक मास को लेकर भक्तों के मन में बहुत सारे प्रश्न होते हैं। कार्तिक मास के व्रत कैसे करें, कार्तिक मास में हमें क्या-क्या करना होता है, कार्तिक मास के क्या-क्या नियम होते हैं, पूजा विधि क्या होती है, तुलसी पूजन कैसे किया जाता है, किन-किन कथाओं का, किन-किन विधियों का, किन-किन मंत्रों का हमें जाप करना चाहिए, ऐसे बहुत सारे प्रश्न भक्तों के मन में होते हैं। इस वीडियो में हम इन्हीं सभी प्रश्नों के उत्तर जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। भगवान सूर्य जब तुला राशि में आते हैं तब कार्तिक मास का प्रारंभ होता है। इस मास का महात्म्य पद्म पुराण और स्कंद पुराण में विस्तार पूर्वक कहा गया है। कलयुग में कार्तिक मास को मोक्ष के साधन के रूप में दर्शाया गया है। इस मास को धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष को देने वाला बताया गया है। भगवान नारायण ने स्वयं इसे ब्रह्मा जी को, ब्रह्मा जी ने नारद जी को और नारद जी ने महाराज पृथु को कार्तिक मास के सर्वगुण संपन्न महात्म्य के संदर्भ में बताया था। इस संसार में प्रत्येक मनुष्य सुख, शांति और परम आनंद की कामना करता है। कार्तिक मास को मनुष्य की सभी मनोकामनाओं की पूर्ति करने वाला बताया गया है। एक मान्यता के अनुसार जब ब्रह्मा जी ने एक तरफ सभी प्रकार के दान, व्रत और नियम रखे और दूसरी ओर कार्तिक का स्नान रखकर तोला तो कार्तिक स्नान का पलड़ा भारी हो गया। अब जानते हैं कि कार्तिक स्नान कब से कब तक किया जाता है और इसके नियम क्या है, व्रत कैसे किया जाता है और पूजा कैसे की जाती है। कार्तिक स्नान आश्विन माह की पूर्णिमा से प्रारंभ होकर अगले माह यानी कार्तिक माह की पूर्णिमा पर समाप्त होता है। इस पवित्र स्नान को आरंभ करने से पहले आश्विन माह के शुक्ल पक्ष की एकादशी आने पर भगवान विष्णु को प्रणाम करके कार्तिक मास स्नान और व्रत की आज्ञा लेनी चाहिए। ऐसी मान्यता है कि इस प्रकार आज्ञा लेने से भगवान प्रसन्न होते हैं और वे अपने भक्त पर कृपा करते हैं और उसे आत्मिक बल और मनोबल प्रदान करते हैं, जिससे कि उसका व्रत नियम पूरा हो सके। वैसे तो कार्तिक का स्नान गंगा जी या किसी भी पवित्र नदी के तट पर किया जाता है, लेकिन यदि गंगा जी किसी पवित्र नदी, तालाब या पोखर के तट पर कार्तिक स्नान करना संभव ना हो, तब नियमित रूप से जो घर में आप स्नान करते हैं उस बाल्टी में ही गंगा जी या अन्य किसी पवित्र नदी का जल मिलाकर आपको रोज स्नान करना चाहिए। अक्सर भक्तों का ये प्रश्न होता है कि कार्तिक स्नान किस समय तक कर लेना चाहिए, कार्तिक स्नान का शुभ समय क्या होता है। तो देखिए, ब्रह्म मुहूर्त में किया गया कार्तिक स्नान सबसे शुभ माना जाता है। ब्रह्म मुहूर्त का समय होता है लगभग सुबह चार बजे से पाँच बजे के बीच। इस बीच में अगर आप कार्तिक स्नान करते हैं, कार्तिक स्नान से मेरा मतलब है स्नान करके भगवान की पूजा करते हैं, तुलसी जी की पूजा करते हैं, तुलसी जी में दीपदान करते हैं, ये जो भी आपने व्रत के संकल्प किए हैं वो पूरे करते हैं, भगवान की कथाओं का पाठ करते हैं या भगवान की कथाओं को सुनते हैं, तो इसे कार्तिक स्नान कहा जाता है। तो ये सब काम आप चार से पाँच के बीच में यदि करते हैं तो इसे बहुत ही शुभ माना जाता है। लेकिन वो लोग क्या करें जो इस समय में पूजा नहीं कर सकते। बहुत सारे लोग होते हैं जिन्हें नाइट ड्यूटी करनी होती है या और कोई उनके घर में परेशानी होती है, जो सुबह सुबह चार बजे उठकर पूजा नहीं कर सकते हैं, स्नान नहीं कर सकते हैं। तो क्या वे देर से स्नान नहीं कर सकते हैं? तो देखिए, अगर आपके साथ कोई परेशानी है तो आप देर से भी स्नान कर सकते हैं। कुछ ना करने से कुछ करना बहुत अच्छा माना जाता है। तो आप जिस समय भी स्नान करें जिस समय भी आप अवेलेबल हो कर सकते हैं, उसी समय स्नान करके नहा धो के स्वच्छ कपड़े पहनकर भगवान की पूजा करें। जो भी आपने संकल्प किए हैं व्रत के वो पूरे करें। अब यहीं पर एक और महत्वपूर्ण बात है, जैसा कि मैंने पहले कहा, कार्तिक का स्नान किसी पवित्र नदी या सरोवर के तट पर किया जाता है। तो ऐसे में आप समझ ही गए होंगे कि कार्तिक का स्नान ठंडे जल से नहाकर किया जाता है। लेकिन अगर किसी के साथ स्वास्थ्य संबंधी कोई परेशानी है और वह ठंडे जल से स्नान नहीं कर सकता है तो वह गर्म जल से, गुनगुने पानी से भी स्नान कर सकता है। आप अपने शरीर की सामर्थ्य के अनुसार ही कार्तिक का स्नान करें। ऐसा ना हो कि आप ठंडे जल में स्नान करें और फिर आप बीमार हो जाएं और इससे आपकी पूजा भी बीच में ही अधूरी रह जाए। भगवान हमारे मन के भावों से प्रसन्न होते हैं, ना कि इस बात से कि हमने पूजा कितने नियमों को निभा कर की है। जितने भी नियम आप निभा सकें। देखिए, वैसे तो कार्तिक की पूजा में बहुत सारे नियम होते हैं, लेकिन सभी लोग सभी नियम नहीं निभा सकते हैं, तो जितने भी नियम आप निभा सकें उतने ही नियम का आप संकल्प लें। एक और प्रश्न जो आता है भक्तों के मन में वो होता है कि कार्तिक मास के व्रत कैसे किए जाते हैं, क्या हम पूरे महीने के व्रत का संकल्प कर सकते हैं, कौन-कौन इस व्रत को कर सकता है। देखिए, वैसे तो कार्तिक मास की पूजा अधिकतर महिलाएं करती हैं, लेकिन अगर कोई पुरुष या बच्चे या बुजुर्ग जो भी करना चाहें वो कार्तिक मास की पूजा कर सकते हैं, कार्तिक मास का व्रत भी कर सकते हैं। अब व्रत कैसे किया जाए ये सब आपके शारीरिक सामर्थ्य पर निर्भर करता है। कुछ लोग केवल मीठा खाने का व्रत करते हैं, कुछ लोग एक समय भोजन करने का व्रत करते हैं, जबकि कुछ लोग फलाहारी व्रत करते हैं। तो जैसा भी आप व्रत रखना चाहें वैसा आप व्रत रख सकते हैं। अगर आप एक समय भोजन का व्रत रख सक करते हैं तो आप एक समय नॉर्मल खाना खा सकते हैं, जिसमें रोटी, सब्जी, दाल, चावल इस तरह का खाना होता है, ये सब आप खा सकते हैं। लेकिन इसमें कुछ चीज़ें होती हैं जो आपको नहीं खानी चाहिए। घरों में ज़्यादातर स्टील के बर्तनों का ही प्रयोग होता है, लेकिन जिन घरों में भी कांसे के बर्तनों का यूज़ होता है उन्हें व्रत के दिन कांसे के बर्तन का यूज़ नहीं करना चाहिए। वैसे तो तुलसी जी की पूजा पूरे साल की जाती है, हर महीने में तुलसी जी की पूजा करने का महत्व होता है, लेकिन शास्त्रों में कार्तिक मास में तुलसी जी की पूजा और उनकी आराधना करने का विशेष महत्व बताया गया है। तुलसी माँ पर भगवान कुबेर और माता लक्ष्मी की विशेष कृपा होती है। इस मास में सुबह शाम तुलसी जी की पूजा करने से घर में सुख शांति का वास होता है और संपन्नता आती है। इसीलिए कार्तिक मास में सुबह शाम तुलसी जी की पूजा करनी चाहिए, उनमें जल अर्पित करना चाहिए और दीपदान करना चाहिए। अब यहाँ पर प्रश्न आता है, कुछ लोग पूछते हैं कि ये दीपदान क्या होता है, क्या हमें दीपक का दान करना है? तो देखिए, कार्तिक मास में दीपदान किया जाता है, अलग-अलग जगह पर किया जाता है। कुछ लोग नदी के तट पर करते हैं, कुछ लोग मंदिर में करते हैं, कुछ लोग अपने घर की छत पर करते हैं, कुछ लोग अपने मुख्य दरवाजे पर करते हैं, कुछ तुलसी दल में करते हैं। भगवान के सामने भी दीपदान किया जाता है। दीपदान करने का अर्थ होता है दीपक जलाना। अगर आप हर रोज तुलसी जी में दीपक जलाते हैं तो इसे कहा जाता है कि आपने तुलसी में दीपदान किया। आप भगवान के सामने दीपक जलाते हैं तो कहा जाता है कि आपने मंदिर में दीपदान किया। अब यहाँ पर सवाल होता है कि हमें दीपक कैसे जलाना चाहिए, क्या हमें घी का दीपक जलाएं या हम तेल का दीपक जला सकते हैं? तो देखिए, अगर आप चाहें तो आप घी का दीपक जला सकते हैं, अगर संभव ना हो तो तिल के तेल का दीपक भी जला सकते हैं।
एक और प्रश्न यहाँ पर आता है कि जैसे रविवार पड़ता है कार्तिक मास में, तो क्या उस दिन हमें तुलसी में दीपदान करना चाहिए? जी हाँ, तुलसी जी में दीपदान हर रोज किया जाता है, दीपक हर रोज जलाया जाता है। रविवार को आप तुलसी जी को स्पर्श ना करें, उनमें जल ना दें, लेकिन दीपक जलाएं और उनकी पूजा करें, आरती करें। जो भी आप जिस तरह से भी आप डेली करते हैं उसी तरह से आपको पूजा करनी है, सिर्फ उनमें आपको स्पर्श नहीं करना है और उनमें जल नहीं चढ़ाना है। इसके अलावा कार्तिक स्नान करने वाले को चाहे उसने व्रत किया है या नहीं किया है, आप केवल स्नान करते हैं, पूजा करते हैं, तब भी आपको कार्तिक मास का महात्म्य और कार्तिक मास की कथाओं को सुनना चाहिए, पढ़ना चाहिए, दूसरों को सुनाना चाहिए। अगर आप हमारे चैनल को पसंद करते हैं, हमारे चैनल को फॉलो करते हैं, तो आपको कार्तिक मास का महात्म्य और कार्तिक मास की कथाएं हमारे चैनल पर सुनने को मिलेंगी। अगर किसी वजह से आप कार्तिक के महीने में पूजा नहीं कर पाते हैं, महिलाएं हैं जिनको पीरियड्स हो जाते हैं या जिन घरों में किसी बच्चे का जन्म होता है या किसी कारण से सूतक लग जाता है और वे घर में पूजा नहीं कर सकते हैं, कार्तिक मास का महात्म्य नहीं पढ़ सकते हैं, कथाएं नहीं पढ़ सकते हैं, वो भी हमारे चैनल पर कथाओं को सुन सकते हैं और अपने जो नियम आपने कार्तिक मास का लिया है उसका पालन कर सकते हैं। यहाँ पर प्रश्न होता है कि क्या हमें इस स्थिति में भी व्रत को कंटिन्यू करना चाहिए, हमें व्रत रखना चाहिए? तो देखिए, अगर आपने पूरे महीने के व्रत का संकल्प किया है तो व्रत आपको करना चाहिए। पूजा आप नहीं कर सकते हैं तो पूजा आप मत करें, मानसिक रूप से पूजा करें और कथाएं आप यहाँ पर यूट्यूब से सुन लें या फिर आप किसी भी किसी और से कह दें जो आपको कार्तिक मास का महात्म्य या कथाएं सुना दे। तो ये कार्तिक मास के कुछ नियम थे जिन्हें मैंने इस वीडियो में आपको बताया है। आपके मन में अगर कार्तिक मास स्नान से जुड़ा कोई भी प्रश्न हो तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब देने की पूरी पूरी कोशिश करूंगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। प्रेम से कहिए जय जय श्री राधे।